नमस्कार दोस्तों, मैं हूं चंदन चौबे, स्वागत करता हूं आप सबका KANPA Education YouTube channel पर। अपने इस लेक्चर में मैं आपको बताऊंगा ऐसे छह अमेजिंग टिप्स जो आपको IAS बनने में काफ़ी हेल्प करेगा, और ये टिप्स आपके लिए इंपॉर्टेंट है because इससे प्रिपरेशन के दौरान आप अपने टाइम का प्रॉपर यूटिलाइज कर पाएंगे और इफेक्टिवली सीख भी पाएंगे। फिफ्थ ट्रिक है दोस्तों, attempt as many mock tests as possible. अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा टेस्ट देंगे, इससे आपको पता चलेगा कि कौन सा सेक्शन जो है सिलेबस का वो आपका वीक है या कौन सा स्ट्रॉन्ग है। वीकर सेक्शन को आप फिर से प्रिपेयर कर लेंगे। दूसरा बेनिफिट है कि इससे आपका इंट्यूशन जो है वो बूस्ट होगा। जी हाँ, फाइव वाई और फाइव हाउ से आपका इंट्यूशन डेवलप होगा और इससे आपको फिर से आपका जो इंट्यूशन होगा उससे और ज़्यादा बूस्ट होगा टेस्ट प्रैक्टिस करने से। एक UPSC एस्पायरेंट के लिए इंट्यूशन जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, चाहे प्रीलिम्स का एग्जामिनेशन हो या मेंस का हो या फिर इवन इंटरव्यू हो, उसमें भी इंट्यूशन काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। फॉर एग्जाम्पल, UPSC अगर पूछता है इस तरीके के क्वेश्चन, भारत के वो सपने जो उसे सोने ही ना दे। अब आप इसका आंसर सोचिए और इसका आंसर देने की कोशिश कीजिए। ऑफ कोर्स आपका इंट्यूशन इसका आंसर देने के लिए जबरदस्त होना चाहिए और आपका इंट्यूशन जब जबरदस्त होगा तभी आप समझ पाएंगे कि इसमें जो ये क्वेश्चन है भारत के वो सपने जो उसे सोने ना दे, इसमें इस क्वेश्चन का सिंपल मतलब ये है कि इंडिया किस तरीके के चैलेंजेस को फॉलो कर और एक एक्चुअली में फेस कर रहा है, यानी चैलेंजेस फॉर इंडिया जो टॉपिक है उससे ये क्वेश्चन पूछा गया है, लेकिन इसको पूछा किस तरीके से गया है, काफी घुमा के। और इसीलिए इस तरीके के क्वेश्चन को crack करने के लिए आपको इंट्यूशन की जरूरत पड़ेगी। Without intuition this is not possible. इसी तरीके से मैंने एक क्वेश्चन डिजाइन किया है आपके लिए, जैसे lube on belly and foot are both at fire, critically analyse. अब दोस्तों देखिए यहाँ पर इस क्वेश्चन का आंसर आप जब ही कर पाएंगे जब आपका इंट्यूशन काफी अच्छा होगा। यहाँ पर आप जितना जल्दी आपका इंट्यूशन जितना अच्छा होगा उतनी फटाफट इस क्वेश्चन को समझ पाएंगे और जितनी जल्दी समझ लेंगे उसके बाद ही उसका ब्लूप्रिंट बनाकर उसका आंसर उतनी जल्दी लिख पाएंगे। यहाँ पर इस क्वेश्चन का सिंपल मतलब ये है कि यहाँ पर देखिए ल्यूब मतलब ऑयल और यहाँ पर बेली मतलब एक तरीके से पेट हो गया, लेकिन यहाँ पर ऑयल जब ल्यूब लिखा है वो इस कॉन्टेक्स्ट में लिखा है एडिबल ऑयल के मामले में, यानी खाने वाले तेल, सरसों का तेल हो गया, रिफाइंड हो गया, ये सारे तेल। उसके बाद से दोबारा मैंने लिखा है फुट, फुट यानी मूवमेंट के लिए, यानी यहाँ पर जो ल्यूब हो गया इस कॉन्टेक्स्ट में हो गया एडिबल ऑयल, और माफ कीजिएगा सॉरी मोटर ऑयल, यानी गाड़ी को चलाने के लिए, यानी पेट्रोल डीजल ऑयल। और यहाँ पर लिखा है मैंने एट फायर, यानी इसका जो दाम है इस समय काफी ज्यादा हाई है, यानी इन्फ्लेशन को इंडिकेट किया है। तो ये क्वेश्चन अगर आपका इंट्यूशन डेवलप होगा तो आप देखेंगे पिछले साल भर में चाहे वो एडिबल ऑयल हो या चाहे वो मोटर ऑयल हो, यानी गाड़ी को चलाने वाला तेल हो, दोनों का प्राइस काफ़ी हाई रहा है और जो सिटीजन है देश के उनको काफ़ी पीड़ा हुई है, उनको काफ़ी इस महंगाई की मार को झेलना पड़ा है। तो यहाँ पर मैंने ये क्वेश्चन इस तरीके से बना दिया है और यहाँ पर लिख दिया है क्रिटिकली एनालाइज। तो इस तरीके के क्वेश्चन को आप सिंपली देखेंगे और समझेंगे कि अब यहाँ पर इसमें क्या करना है, तो आप सिंपली अंदाजा लगा सकते हैं कि इसमें ऑयल की बात हो रही है, एडिबल ऑयल और मोटर ऑयल दोनों की, और इसके प्राइस कैसे बढ़े, कारण क्या है इनके, इसको एक्चुअली में लिखना है आंसर में। अगर आपका इंट्यूशन डेवलप नहीं होगा तो आप ये चीज़ जानते हुए भी कभी भी इस तरीके के क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर पाएंगे। और यहाँ पर ये क्वेश्चन तो मैंने सिंपल बना दिया था, ल्यूब से आप समझ जाएंगे कि ऑयल इसका मतलब है। ल्यूब को दोस्तों साइनोनिम होता है coat, C O A T coat. अब देखिए कोट का मतलब कपड़ा भी होता है और कोट का मतलब एक तरीके से ऑयल के लिए भी यूज होता है साइनोनिम्स के तौर पर। तो यहाँ पर अगर मैं ल्यूब की जगह लिख दिया होता coat on belly and foot are both at fire, critically analyse, तो आप इसको क्लोथ से एक तरीके से गलत समझ लेते और कुछ और ही लिखना शुरू कर देते। तो इस तरीके से UPSC गेम खेलती है और UPSC के गेम को आप जब ही समझ पाएंगे जब आप अपने इंट्यूशन पर काम करेंगे। अगर आप हमें फाइनेंशियली सपोर्ट करना चाहते हैं तो अकाउंट डिटेल्स नीचे दी हुई है। हम आपसे कोई बहुत बड़ी अमाउंट नहीं मांग रहे, चार पांच डिजिट में कोई पैसा नहीं मांग रहे। हम आपसे सिर्फ हम्बल रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि वन टू टू डिजिट में आप हमें ज़रूर कंट्रीब्यूट करें, यानी एक रुपये से लेकर के निन्यानवे रुपये के बीच में आप हमें कंट्रीब्यूट कर सकते हैं अगर आपको हमारा काम अच्छा लगा हो तो, नहीं तो at least like, share and subscribe our videos.